सो सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेश और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ notice, और ये notice सीरीज़ का सेकंड पार्ट है। और अगर आपने फर्स्ट पार्ट यानी कि इसके जो format था अगर ना देखा हो तो आप ज़रूर अभी जाके देखिए, और ताकि format से आपको समझ आ सके कि notice लिखते कैसे हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, पहला आपको यहाँ पर जो हमने पढ़ाया था पिछली बार, वो notice था एनुअल डे के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे हम बात करेंगे, आप देखिए गोल्ड चेन लॉस्ट, यहाँ पे है कि कोई चीज़ जो है घटित हो चुकी है, यानी कि वो हैपेंड हो चुका है, ठीक है। यानी कि आपने कुछ यहाँ पे दे रखा है गोल्ड चेन आपने खो दी है, ठीक है। तो उसके ऊपर आपको यहाँ पर notice लिखना है। तो चलिए पढ़ते हैं। Anil Dhawan of class tenth A has lost his gold chain somewhere in the school premises. तो हुआ क्या, देखिए अनिल धवन एक लड़का है जो कि टेंथ ए में पढ़ता है और उसने अपनी गोल्ड जो गोल्ड चेन है वो कहीं गुम कर दी है, यानी कि खो दी है स्कूल के किसी भवन में, किसी बिल्डिंग में, ठीक है। बिसाइड बीइंग वैल्यूएबल, जो कि उसके लिए क्या था, एक बहुत ही मूल्यवान चीज़ थी, ठीक है। The chain has an emotional value for him, ठीक है। तो ये क्या है कि उसके एक इमोशनल इमोशन जुड़ा था उसके साथ, उस गोल्ड चेन के साथ। And he puts up a notice on the school notice board promising a good reward for the finder. अब यहाँ पर ये क्या है कि स्कूल के नोटिस बोर्ड पर यहाँ पर ये, ये, ये notice लगाने चाहता है, ठीक है। और यहाँ पर एक गुड रिवॉर्ड भी दे रहा है जो फाउंडर फाइंडर होगा, जो भी नोट मतलब ये पाएगा gold chain. Write this notice in your answer book using not more than 50 words. Try to make this notice catch readers attention. अब देखिए आपको यहाँ पे notice लिखना है अपने आंसर बुक में और using not more than 50 words, इसमें ज़्यादा मतलब 50 वर्ड्स से ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। Try to make this notice catch readers attention, कि जो पढ़ने वाला होगा वो यहाँ पर मतलब एक तरीके से कैच करे notice को, आ, उसकी नज़र में आए एक तरीके से, ठीक है। तो ये हम इस बात का ध्यान रखेंगे। तो चलिए आपको समझ आ चुका होगा, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए स्कूल का नाम तो दिया नहीं है, पहले आपका नाम क्या आता है, इंस्टीट्यूशन का नेम आता है। तो यहाँ पे जैसा कि नाम तो दिया नहीं है तो आपने क्या रख दिया, X Y Z school New Delhi. इसके बाद यहाँ पे डेट आ गया। अच्छा, यहाँ पे जो डेट दे रखा है ये कहीं कहीं पर चेंज होगा, कहने का मतलब notice के बाद भी आएगा। अभी आप आगे notice जो करेंगे वहाँ पे डेट कहीं और दिया रहेगा, ठीक है। आ, यहाँ पे कैपिटल लेटर में हमने लिख दिया notice, और हेडिंग क्या होगा हमारा, तो ये होगा गोल्ड चेन लॉस्ट, या फिर हम इसको कह सकते हैं लॉस्ट लॉस्ट लॉस्ट, ठीक है। तीन बार हम लिख के भी कह सकते हैं, क्योंकि कोई चीज़ हमारी जब गुम हो जाती है तो हम लॉस्ट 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 कहते हैं। बट स्पेशली यहाँ पर बोला गया है कि गोल्ड चेन है, तो आपको मेंशन करना है गोल्ड चेन लॉस्ट, ठीक है जी। चलिए अब आगे देखेंगे।
तो देखिए, while playing in the school ground during the recess period, तो यहाँ पे बता रहा है कि ये जो स्कूल ग्राउंड में जब ये रिसेस पीरियड चल रहा था, ठीक है, खेलते समय, I drop my gold chain somewhere, मैंने अपनी जो गोल्ड चेन थी वो कहीं खो दी। आ, कहीं कहाँ, कहाँ खोई है यहाँ पर दिया नहीं है, समवेयर बोला गया यानी कि कहीं खो दी। बिसाइड बीइंग वैल्यूएबल, जो कि लिए, जो कि मेरे लिए क्या थी, कीमती थी। The chain has great emotional value for me. अभी आपको मैंने बताया था पिछली बार भी कि कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको क्वेश्चन में ही दी गई होती हैं और क्वेश्चन से ही आपको उठाकर यहाँ पे लगा देनी है, लेकिन ये नहीं कि सेम डिट्टो छाप देना है, ऐसा बिल्कुल मत करना। कुछ चीज़ें आपको अपनी तरफ से लिखनी पड़ेंगी। अब देखो जैसे इसने बोला है emotional value for me, the finder is requested to return it to me और deposit it with the school office. तो ये बोला गया कि जो भी पाएगा या तो वो मुझे रिटर्न कर दे या फिर स्कूल के जो ऑफिस है स्कूल ऑफिस में जमा कर दे। A good cash reward is promised. अब ये बोला गया है कि यहाँ पर एक अच्छा मतलब इनाम उसे दिया जाएगा, एक कैश रिवॉर्ड दिया जाएगा, यानी पैसे दिए जाएंगे। तो आपको समझ आ रहा है यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें मेंशन करनी है, ठीक है। जब आपकी कोई सामान जब आपका गुम हो जाए तो आपने जैसे बताया कि आपका वो कहाँ गुम हो गया। अब ये तो नहीं बोला गया क्योंकि ये इसमें दिया नहीं था। इसने बोला कि प्ले ग्राउंड मतलब प्लेइंग जब ये खेल रहे थे तो ग्राउंड में कहीं इसने गुम कर दी, ठीक है, और जो कि इसके लिए इमोशनल वैल्यू है उसके अंदर, ठीक है। और ये सब आपको समझ आ रहा है। यहाँ पे रिवॉर्ड की बात हो रही है तो आप जब भी लॉस्ट लॉस्ट वाली चीज़ें अगर आती हैं तो रिवॉर्ड आप ज़रूर लिखिए, ठीक है। और आपने कहाँ गुम वो चीज़ खोई है उस चीज़ को भी मेंशन करना बहुत ज़रूरी है। अब इसका नाम दे रखा है name and the class, Anil Dhawan. अब यहाँ पे इसकी, अ, जो है ये कौन सी क्लास में पढ़ता है तो टेंथ ए में पढ़ता है, जैसा कि ऊपर दिया था। तो I hope आपको यहाँ पर ये जो चीज़ थी ये समझ आ चुकी होगी।
तो आपको हमारी वीडियो कैसे लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और अगर अभी भी, अ, फिर भी आपको कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए, हम आपकी पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी हम मदद कर सकें। और फ़िलहाल आज के लिए इतना ही, और I hope आपने यहाँ से बहुत कुछ सीखा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए। Take care, bye bye.